अब हम दूसरे प्रकार वाइट ब्लड सेल्स की बात करते हैं। वाइट ब्लड सेल्स जो हैं, ये आप जैसे पिक्चर में देख रहे हो, अमीबा के समान, आप जानते हो अमीबा जो है अनिश्चित आकार का होता है, उसमें स्यूडोपोडिया निकले रहते हैं। तो इसी तरह से ये डब्ल्यूबीसी भी क्या है, अनिश्चित आकार की होती है, अनियमित आकार की होती है। दूसरी बात, ये आरबीसी से आकार में बड़ी होती है। और तीसरी बात, इसकी जो संख्या है वो क्या होती है, आरबीसी की तुलना में ये कम होती है। उसकी हमने बात की थी 50-55 से 60 लाख तक की बात। इसकी जो टोटल जो संख्या है लगभग 6000 से 9000, इतनी ही इसकी एवरेज रेंज है। तो इतना ये होना चाहिए डब्ल्यूबीसी। और फिर इसमें हीमोग्लोबिन जो है वो नहीं पाया जाता है, इसलिए ये कैसे होगी, रंगहीन होगी। हमने बात की थी आरबीसी में हीमोग्लोबिन है जिसके कारण वो कैसी है, रंगीन यानी लाल रंग की है। लेकिन इसमें क्या है, हीमोग्लोबिन नहीं है, तो इसलिए हम जैसे आप नाम से ही समझ रहे हो white, white blood cells, because haemoglobin is absent है। अब चूंकि ये प्रतिरक्षा तंत्र का महत्वपूर्ण भाग है, ये immune system, it's very important for our all over system, तो इससे संबंधित जो कुछ बीमारियां हैं उसको भी हमें जानना चाहिए। तो यदि ये डब्ल्यूबीसी कम मात्रा में होता है तो जिसको ल्यूकोपेनिया कहते हैं, और यदि ये अधिक मात्रा में है तो इसको ल्यूकोसाइटोसिस कहते हैं, और ये एक ब्लड कैंसर का प्रकार भी है, यानी ल्यूकेमिया जिसको कहते हैं, तो वो ब्लड कैंसर है। तो इस तरीके से आप जैसे अभी देख रहे हो कि इनकी संख्या कम या ज़्यादा होने से क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ ऐसी बीमारियों का हमें पता चल रहा है। चूँकि हम लोग बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं तो हमें ये सब जानना आवश्यक भी है। अब चलिए अब हम बात करते हैं कि जो वाइट ब्लड सेल्स है ये भी जो है वो दो प्रकार की है। कणों की उपस्थिति के कारण, यानी इसमें ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं, तो ग्रैन्यूल्स पाए जाने के कारण एक में पाई जाती है और एक में नहीं पाई जाती है, तो उसकी प्रेजेंस एब्सेंस के अकॉर्डिंग इसको दो भागों में बांटा गया है। एक है ग्रेन्युलोसाइट्स और दूसरा आप देख रहे हो ए ग्रेन्युलोसाइट्स। तो ग्रेन्युलोसाइट्स में क्या होता है, इसमें जो है कण इसके साइटोप्लाज्म में ठसाठस भरे रहते हैं, इसके साइटोप्लाज्म में रहते हैं, और ये अनियमित आकार की होती है और इसका केंद्रक जो है वो लोब्स में बटा होता है। अब इसके भी कुछ प्रकार हैं, जैसे आप देख रहे हो इओसिनोफिल्स हैं, न्यूट्रोफिल्स हैं और बेसोफिल्स हैं। इओसिनोफिल जो है वो अम्लीय रंजक, आपने नाम सुना होगा स्टेन, आप इलेवेंथ में हो तो स्टेनिंग भी आप करोगे, जब मॉर्फोलॉजी आप फ्लावरिंग पढ़ोगे तो डाइकॉट मोनोकॉट स्टेम सेक्शन की जब बात करते हैं तो हम इओसिन से उसको स्टेन करते हैं। तो इसको जब ये इओसिन से जो है स्टेन होती है इओसिन एक तरह का रंजक है। और ये इओसिनोफिल जो है वो आ, कितना होना चाहिए? ये डब्ल्यूबीसी का टू से थ्री परसेंट पार्ट होता है। इसका मुख्य काम जो है जो प्रोटीन प्रकृति के जो विष हमारे बॉडी में एंटर करते हैं या एंटीजन्स एंटर करते हैं तो उनको ये ख़त्म करती है। दूसरी बात इसके बारे में ये भी जानना ज़रूरी है कि यदि ये संख्या यानी इओसिनोफिल की संख्या यदि बढ़ जाती है तो क्या होता है, एक और बीमारी का नाम आप जानेंगे इओसिनोफिलिया। तो इओसिनोफिलिया जो है ये भी एक तरह की बीमारी है जो अस्थमा के समान है। अस्थमा में जैसे क्या होता है, सांस फूलने लगती है, तो इसमें सांस फूलने के साथ क्या होता है, खांसी भी आने लगती है। तो इसका भी <clears throat> यदि रेट बढ़ जाता है यानी यानी इसकी संख्या बढ़ जाती है, जैसे हमने बात की दो से तीन परसेंट ही होना चाहिए टोटल डब्ल्यूबीसी का, तो यदि ये संख्या में बढ़ गई तो क्या हो गया, इस्नोफिलिया हो गया। और आप इस बात को भी सोचिए कि ज़रूर इसका काम क्या है, एंटीजन्स का और टॉक्सिन जो है उनको ख़त्म कर रही है। तो डेफिनेटली हमारी बॉडी में यदि इनकी संख्या बढ़ गई है तो ज़रूर कुछ गड़बड़ है, यानी टॉक्सिन या एंटीजन्स जो हैं हमारी बॉडी में एंटर कर गए हैं। तो ये हुई इस्नोफिलिया। दूसरी है न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स जो है इस ये भी अनियमित आकार की होती है। इसमें जो है साइटोप्लाज्म में जो ग्रेन्यूल्स हैं वो थोड़े बड़े आकार के होते हैं और दूर दूर जगह में वो बिखरे रहते हैं। इनके केंद्रक आप जैसे देख रहे हो दो तीन लोब्स से ज़्यादा हैं, कई जो लोब्स में कई लोब्स में बटा हुआ है। और ये लोब्स कैसे हैं, आपस में सूत्रों से जुड़े हुए हैं, कोई धागे से ये आपस में जुड़े हुए हैं। तो ये जो है फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट ये डब्ल्यूबीसी का बनाता है। अब हम तीसरे की बात करते हैं, बेसोफिल्स की बात करते हैं। तो ये क्षारीय रंजक जो है मिथाइल मिथाइलिन ब्लू जो है उससे ये स्टेन होते हैं, यानी रंगे जाते हैं। अब ये बेसोफिल जो है ये आ, संख्या में कम होंगे और आकार में बड़े होंगे, ये भी अनियमित आकार के होंगे और इनका जो केंद्रक है वो सरल होता है और दो से तीन लोब्स में ये भी ये बटा रहता है। इसका यदि परसेंटेज की बात करें तो zero two five to two percent जो है ये ओवरऑल डब्ल्यूबीसी का ये हिस्सा होता है। इसके यदि हम कार्यों की बात करते हैं तो ये प्रतिरक्षा तंत्र में मदद तो करता ही है, साथ ही ये रक्त को जमने में भी सहायता करता है। तीसरी बात इसमें जो है हिपेरिन, सेरोटोनिन और हिस्टामिन जैसे पदार्थ भी पाए जाते हैं। और हिस्टामिन का काम क्या है, एलर्जी कंडीशंस जैसे क्रिएट होती हैं। आप जानते हो किसी को किसी चीज़ से एलर्जी होती है तो एलर्जी के कारण जो हिस्टामिन जो है वो एक्टिव हो जाता है और जो भी रिएक्शंस होती हैं, एक्शन के अकॉर्डिंग रिएक्शंस होती हैं वो इसके ज़रिए होती है, यानी ये एलर्जी दशाओं को ये नियमित, नियमित करता है। तो ये आ, हमने बात की बेसोफिल्स की। तो इस तरीके से ये डब्ल्यूबीसी के प्रकार हो गए। इसका एक और प्रकार है ए ग्रेन्युलोसाइट्स। अब हम डब्ल्यूबीसी के दूसरे प्रकार ए ग्रेन्युलोसाइट्स की बात करते हैं। ए ग्रेन्युलोसाइट जैसे आप समझ रहे हो कि ए मतलब इसमें ग्रेन्यूल्स जो हैं वो एब्सेंट होंगे, तो यानी कणिकाएं जो है इसमें नहीं पाई जाती हैं। और दूसरी बात इसमें जो केंद्रक है, जैसे हमने उसमें बात की थी कि लोब्स में वो बटे रहते हैं, तो इनका केंद्रक जो है वो सरल होता है, लोब्स में नहीं बटा होता है। और इनका निर्माण जो है वो एक विशेष प्रकार की कोशिकाएं करती हैं और कहाँ करती हैं, ये लिम्फ ग्लैंड्स में इनका निर्माण होता है। अब इसके प्रकारों की भी बात करते हैं तो ये दो प्रकार के हैं, लिम्फोसाइट्स हैं और दूसरा है मोनोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स की बात करते हैं, लिम्फोसाइट जो हैं वो दो ऐसे special B cells and T cells जो हैं उनका निर्माण करते हैं। इनका केंद्रक जो है वो सरल प्रकार का होता है, ये आकार में बड़े होते हैं और ये डब्ल्यूबीसी का जो है 18% भाग जो है वो इन्हीं लिम्फोसाइट्स का ही होता है। और यदि इनके कार्य की बात करते हैं तो ये इनका मुख्य काम है एंटीबॉडीज़ का निर्माण करना, करना यानी बी सेल्स टी सेल्स का निर्माण कहाँ होगा, इन लिम्फोसाइट्स में होगा। इसके दूसरे प्रकार मोनोसाइट्स की बात करते हैं। मोनोसाइट्स आप जैसे देख रहे हो ये भी आकार में बड़ी होती हैं, लेकिन आप इसका केंद्रक देख रहे हो एक स्पेशल तरीके का है, यानी ये घोड़े के नाल के आकार का होता है। ये जो है आवश्यकता अनुसार फेगोसाइट्स में बदल जाती हैं और फेगोसाइटोसिस की क्रिया करती हैं। तो ये हमने डब्ल्यूबीसी के प्रकारों की बात की। अब हम ओवरऑल जो है डब्ल्यूबीसी के कार्यों की बात करते हैं तो कार्य क्या करता है। डब्ल्यूबीसी जैसे हमने बात की कि अनियमित आकार का होता है, अमीबा के समान होता है और अमीबा में आप जानते हो स्यूडोपोडिया निकलते हैं, यानी पादाभ निकलते हैं। तो इसमें भी ठीक इसी तरीके से ये पादाभ निकलते हैं और पादाभ निकल के जो रोगाणु या जर्म्स जो बैक्टीरिया बॉडी में एंटर कर रहे हैं उनको ये घेरे में ले लेते हैं और उनको ख़त्म करते हैं, यानी उनको नष्ट करने का काम करते हैं। दूसरी बात, एंटीबॉडीज़ का निर्माण भी इन्हीं के ज़रिए हो रहा है और प्रतिविष का उत्पादन भी इन्हीं के ज़रिए होता है। फिर ये टूटी फूटी कोशिकाओं को नष्ट भी करते हैं। और इसकी एक और विशेषता की हम बात करते हैं, एक डायएपिडिस एक जो ये फिनोमिनन है वो इसके ज़रिए होता है। असल में होता क्या है कि कभी चोट लग जाती है, वहाँ घाव बन जाता है, तो घाव के स्थान पर जो बैक्टीरिया हैं, जर्म्स हैं, रोगाणु हैं, वायरसेस हैं, उनके इन्फेक्शन की स्थिति जो है आप जान रहे हो कि काफ़ी हो जाती है। तो इन्फेक्शन की स्थिति में क्या होता है कि डब्ल्यूबीसी तो मतलब जो ब्लड वेसल्स की जो ब्लड स्ट्रीम है उसमें ही बह रहे हैं, लेकिन उस कंडीशन में यानी जब घाव हो रहा है या कुछ कट जा रहा है तो उस कंडीशन में ये डब्ल्यूबीसी उस ब्लड स्ट्रीम से यानी एंडोथीलियम जो सेल्स है उससे बाहर निकल के आ जाती हैं और इन जो रोगाणु, जो बैक्टीरिया, जो वायरस बॉडी में एंटर कर गए हैं उसको ये ख़त्म करती है, उनको नष्ट करने का काम करती है। और उस जगह पर जो है ये डेड जो आरबीसी हैं, डेड जो डब्ल्यूबीसी हैं, रोगाणु हैं और वायरसेस हैं और यहाँ लसिका है, ये मिलकर पस का निर्माण करते हैं। और जब ये पस निकल जाता है तो इनके नीचे से नई सेल्स बनती हैं और नई सेल्स बनती हैं और फिर उस घाव को भर देती हैं। तो ये इनके कार्य की बात की। अब हम एक इसका तीसरा प्रकार किसका, यानी जो ब्लड सेल्स हैं, ब्लड सेल्स के तीन प्रकारों की हमने बात की थी, एक आरबीसी था, दूसरा डब्ल्यूबीसी, अब तीसरे प्रकार ब्लड प्लेटलेट्स की बात करते हैं। तो ब्लड प्लेटलेट्स जो हैं इसको थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं और ये मैमल्स में ही पाई जाती हैं। इसके अलावा केवल फ्रॉग है जिसमें ये स्पिंडल सेल्स के रूप में ही पाई जाती हैं। ये भी क्या है, अनियमित आकार की होती हैं और इनमें केंद्रक जो है वो एब्सेंट होता है, यानी इनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। ये बोन मैरो में जो उनकी कोशिकाएँ हैं उनके टूट फूट के कारण ये प्लेटलेट्स जो हैं वो बनते रहती हैं। अब इसकी हम संख्या की बात करें तो एक एम एल ब्लड में ये ढाई से चार लाख तक की इनकी संख्या होती है। और इसके एज की बात करें, एवरेज एज जो है ये दो से दस दिन का है। अब इनकी यदि अत्यधिक संख्या में कमी हो गई तो इसको थ्रोम्बोपीनिया कहते हैं। अब हम इसके कार्य की बात करते हैं तो ये ब्लड क्लॉटिंग में मदद करता है। तो ब्लड क्लॉटिंग की प्रोसेस क्या है उसको हम लोग बाद में विस्तार से देखेंगे। अब अब आप शुरू से देखिए कि हमने आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स के एक एवरेज एज की बात कर रहे हैं। तो एवरेज एज है यानी कि डब्ल्यूबीसी आप देख रहे हो ये 10 से 14 दिन है, आरबीसी है 100 से 120 दिन और प्लेटलेट्स की उम्र है 2 से 10 दिन। तो ये एवरेज एज के बाद क्या हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी, मृत हो जाएंगी। अब मृत होने के बाद जो इनका डेड सेल्स हैं वो जो है लिवर, स्प्लीन जो है वहाँ पर इनका जो है अपघटन होता रहता है। तो लिवर, स्प्लीन में इनका जो है अपघटन होता रहता है, बोन मेरो में भी होता है। और जो स्प्लीन है इसको तो मृत कोशिकाओं का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी और आरबीसी की जो डेड सेल्स हैं उनका भक्षण से लेकर पाचन तक की क्रिया कहाँ हो रही है, इन्हीं स्प्लीन में ही हो रही है। तो इसलिए इसको मृत कोशिकाओं का कब्रिस्तान भी कहते हैं। तो कभी-कभी इस तरीके के क्वेश्चंस भी आते हैं। अब ओवरऑल यदि हम जैसे बात करें तो जो कनेक्टिव टिश्यू है वो ब्लड है। अब ब्लड में हमने उसके प्लाज्मा की बात की, अब उसमें हमने कोशिकाओं की बात की, तो ओवरऑल आपको आ सकता है कि ब्लड क्या है, उसका कंपोजिशन क्या है, उसका फंक्शन क्या है और उसके जो विभिन्न प्रकार जो हैं उनका भी अलग-अलग प्रकार उनके फंक्शन आ सकते हैं। तो पर्टिकुलर टाइप में ही हमें इसको पढ़ना है। तो बच्चों अभी हमने बात की कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का जो है वो विघटन होता रहता है। एक दिन में लगभग आरबीसी जो है एक प्रतिशत और डब्ल्यूबीसी जो है थर्टी परसेंट जो है वो नष्ट होती रहती हैं। अब सोचिए कि जब इतनी मात्रा में ये नष्ट हो रही हैं तो शरीर में इनकी मात्रा जो है वो निश्चित होनी चाहिए। हमने जैसे पहले भी बात की, इनका एक एवरेज रेंज है वो होना ज़रूरी है। तो मनुष्य तथा अन्य सभी जंतुओं में जिसमें ब्लड पाया जाता है तो उसमें ब्लड की मात्रा और इनकी कोशिकाओं की मात्रा स्थिर रहे, स्टेबल रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि ये जो है इनका निर्माण शरीर में होता रहे। तो ब्लड फॉर्मेशन की क्रिया को जो है हीमोपाइसिस कहते हैं। हीमोपाइसिस जो है वो आ, किस तरीके से ये प्रोसेस होती है उसको हम अब देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आ, इसकी जो ओरिजिन है यानी ब्लड सेल्स की जो ओरिजिन है वो किस तरीके से होती है। फ्रॉग में यदि देखें तो फ्रॉग के एडल्ट स्टेज में देखते हैं तो लिवर, स्प्लीन और लिम्फ नोड्स में ये ब्लड की सेल्स जो है उनका निर्माण होते रहता है। और यदि टैडपोल स्टेज है तो उसमें जो है किडनी में भी इनका निर्माण होता है। और यदि हम मैमल्स की बात करते हैं तो मैमल्स के एम्ब्रियोनिक स्टेज में जो है योक सेक है, लिवर है, स्प्लीन है, बोन मैरो है और थाइमस में भी ये ब्लड सेल्स बनती रहती हैं। जबकि एडल्ट स्टेज में यदि देखा जाए तो एडल्ट स्टेज में जो ए ग्रेन्युलोसाइट जो डब्ल्यूबीसी है वो स्प्लीन में बनता है और बाकी जो ग्रेन्युलोसाइट्स डब्ल्यूबीसी और आरबीसी जो है वो बोन मैरो में बनता है, केवल बोन मैरो में। और प्लेटलेट्स में आप देख रहे हो वो केवल बोन मैरो में बनता है। तो यदि एडल्ट स्टेज की बात करें तो ब्लड सेल्स का निर्माण कहाँ होता है? बोन मैरो में होता है। बोन मैरो आपको याद होगा कि हमने जब हम बोन का स्ट्रक्चर उसकी बात कर रहे थे तो उसमें जो लॉन्ग जो बोन्स रहती हैं उनमें बोन मैरो पाया जाता है। रेड बोन मेरो और येलो बोन मेरो की हमने बात की थी, आपको याद होगा। तो बोन मैरो में अब क्या है, ये ब्लड सेल्स का निर्माण किस तरीके से होता है इसको समझना ज़रूरी है। स्टेम सेल आप देख रहे हो, स्टेम सेल ये भी बहुत ज़रूरी है इसको समझना। तो स्टेम सेल में होता क्या है कि आ, कुछ माइलाइड सेल्स होती हैं जिसको हिमेटोब्लास्ट कहते हैं, और माइलोब्लास्ट भी बोन मैरो में पाई जाने वाली इन सेल्स को माइलोब्लास्ट कहते हैं। तो ये इनसे जो है किस तरीके से ब्लड सेल्स का निर्माण होता है, इस, इसको एक फ्लो चार्ट से समझ लेते हैं। फिर स्टेम सेल क्या है उसकी हम बात करेंगे। तो स्टेम सेल में आप देख रहे हो माइलॉइड स्टेम सेल्स है और लिम्फॉइड स्टेम सेल है। माइलॉइड स्टेम सेल से आप देख रहे हो आरबीसी, प्लेटलेट्स और माइलोब्लास्ट बन रहा है। और माइलोब्लास्ट से आप देख रहे हो कि डब्ल्यूबीसी के प्रकार जो है बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स और मोनोसाइट्स बन रहे हैं। और दूसरे प्रकार की हम बात कर रहे हैं लिम्फॉइड की, तो उसमें लिम्फोसाइट्स बन रही हैं और उसके ज़रिए बी और टी सेल्स बन रही हैं। बी और टी सेल्स जो एंटीबॉडीज़ का निर्माण करती हैं। तो ये जो हमने स्टेम सेल की बात की, तो स्टेम सेल जो है आज एक कॉमन सा ये वर्ड हो गया है और इसके बारे में भी जानना ज़रूरी है। तो स्टेम सेल किस तरीके से एक ऐसी सीड या पेरेंट सेल होती है बोन मैरो की, तो वो क्या करती है कि एक कोई भी सेल जो है वो स्टेम सेल बन जाती है और वही फिर आरबी जो ब्लड सेल्स की अन्य जो और प्रकार हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, उनका निर्माण करना चालू कर देती है। ये स्टेम सेल्स में एक कोशिका जैसे शरीर का किसी भी अंग को एक कोशिका के रूप में विकसित करना है तो उसमें ये क्षमता पाई जाती है जिसको स्टेम सेल कहते हैं। आजकल जो है ये स्टेम सेल को सुरक्षित करके इसको प्रिजर्व करके भी रखने का चलन हो गया है, क्योंकि इससे हम जैसे देख रहे हैं एक अंग का भी निर्माण हो सकता है। साथ ही कोई सेल्स यदि डैमेज हो गई, टूटी फूटी हैं, मरम्मत का काम करना तो भी स्टेम सेल्स के ज़रिए किया जाता है। जैसे हार्ट की सेल्स हैं यदि डैमेज हो चुकी हैं, नष्ट हो गई हैं, तो स्टेम सेल्स के ज़रिए क्या होती हैं वो उसी तरह की सेल्स फिर बनना चालू हो जाती हैं। ऐसी आँख या कॉर्निया में भी कोई सेल्स यदि डैमेज हो गई है तो मरम्मत का काम स्टेम सेल्स के ज़रिए किया जा सकता है। तो ये हमने स्टेम सेल्स की बात की। अब हम ओवरऑल ब्लड का फंक्शन क्या है उसकी बात करते हैं, क्योंकि आपको हो सकता है पर्टिकुलर पॉइंट पे भी आपको फंक्शन पूछ सकता है, जैसे आरबीसी का फंक्शन क्या है, डब्ल्यूबीसी का फंक्शन क्या है, प्लेटलेट्स का फंक्शन क्या है, या ओवरऑल ब्लड फंक्शन की भी बात हो सकती है। तो यदि हम ओवरऑल की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये ट्रांसपोर्ट ऑफ न्यूट्रिएंट्स का करता है। जो भी इसमें पचे हुए भोज्य पदार्थ होते हैं, फैटी एसिड्स हैं, अमीनो एसिड है, ग्लूकोज है, विटामिन्स है, हार्मोन्स हैं, एंजाइम्स हैं, इनका संवहन जो है वो इसके ज़रिए, ब्लड के ज़रिए जो है कोशिकाओं तक किया जाता है, ऊतकों तक पहुंचाया जाता है। फिर हम बात करते हैं रेगुलेशन ऑफ टेम्परेचर की। जैसे हमने पहले बात की थी कि ब्लड जो है टेम्परेचर कंट्रोल में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये किस तरीके से ये टेम्परेचर कंट्रोल होता है, आप सभी जानते हो हम जो ह्यूमन बीइंग हैं एंड बर्ड्स जो हैं वो समतापी प्राणी होते हैं, यानी वार्म ब्लडेड ANIMALS होते हैं। तो एक कोल्ड ब्लडेड भी ANIMALS होते हैं, जैसे फिश है, रेप्टाइल्स हैं, एम्फीबियंस हैं, ये कोल्ड ब्लडेड ANIMALS हैं। इनका जो ब्लड है वो बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग जो है वो ब्लड कंट्रोल नहीं हो पाता है, इसलिए ये हाइबरनेशन की प्रक्रिया अपनाते हैं। हम लोग जैसे हैं ह्यूमन बीइंग है, हम वार्म ब्लडेड एनिमल हैं, यानी समतापी जीव जिसको कहते हैं। तो हमारा जो ब्लड, हमारे जो शरीर का जो तापमान है, आप जैसे जानते हो 37 डिग्री सेल्सियस है, और बाहर का टेम्परेचर में वेरिएशंस आते हैं। ठंड के दिनों में जैसे आप देखेंगे तो रात में 9 से 10, कहीं पर 0 डिग्री भी चला जाता है, और कहीं और बात करेंगे रशिया वगैरह की तो वो माइनस भी चला जाता है। और यदि समर सीजन की बात करते हैं तो ये फोर्टी, फोर्टी से अबव forty five, forty eight, forty seven भी हो जाता है। ये वेरिएशन जो है बाहर का टेम्परेचर हो रहा है, लेकिन हमारा टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस ही रहता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हमारे बॉडी में इस तरीके की प्रोसेस होती रहती हैं जिसके ज़रिए ये होता है। उसमें ब्लड का भी एक रोल होता है जो इस टेम्परेचर को कंट्रोल करने में निभाता है। तो जैसे कि यदि बाहर का टेम्परेचर ज़्यादा है तो क्या होता है, वैसोडाइलेशन की प्रोसेस होती है। ब्लड की वेसल जो है वो चौड़ी हो जाती हैं और ब्लड का फ्लो ज़्यादा हो जाता है, जिससे हीट लॉस जो है वो स्किन के पास आकर क्या हो जाता है, रिलीज़ हो जाता है और बॉडी का मेन जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है। अब यदि बाहर का टेम्परेचर यदि कम है, हमारा 37 है और बाहर का 37 से कम है, तब क्या होगा, यही ब्लड वेसल जो है कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती हैं, सिकुड़ जाती हैं, जिसके कारण ब्लड फ्लो जो है वो क्या हो जाता है, कम, यानी उसका फ्लो जो है कम हो जाता है और हीट लॉस को ये रोकता है, यानी जो बॉडी का टेम्परेचर है वो उतना ही बना रहना चाहिए। बाहर मान लो 5 डिग्री है, 6 डिग्री है, तो वो हीट लॉस ना हो, अंदर ही रहे। तो इस तरीके से ये ब्लड जो है टेम्परेचर को कंट्रोल करने में भूमिका अदा करता है। इसके बाद हम बात करते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ वेस्टेज की, क्योंकि फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ में बहुत सारे वेस्टेज प्रोडक्ट बनते हैं, यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन है, तो इनको भी किडनी तक लाने का काम जो है वो ब्लड के ज़रिए ही होता है। फिर केमिकल कोऑर्डिनेशन का काम भी इसके ज़रिए होता है। हार्मोन्स जो हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स के ज़रिए सिक्रीट होती हैं, ये टारगेट जगहों पर ब्लड के ज़रिए ही पहुंचाई जाती हैं। फिर प्रोटेक्शन ऑफ ब्लड लॉस को भी ये रोकता है, जैसे ब्लड क्लॉटिंग की एक जो प्रक्रिया है जिसमें ब्लड जो है वो आ, मतलब जम जाता है, जैसे चोट लगती है रक्त का थक्का बनता है, तो इसके ज़रिए जो है ज़्यादा मात्रा में ब्लड लॉस ना हो, ये भी जो है ब्लड का ही एक पार्ट प्लेटलेट्स के ज़रिए होता है।
इसी तरीके से एक और भी इसका फंक्शन है, स्टोर हाउस ऑफ मिनरल्स का है, क्योंकि इसमें ब्लड में जो है, अ, मिनरल्स फ्लो करते रहते हैं। हमने फ्लो चार्ट में प्लाज्मा में हमने देखा था कि कई सारे मिनरल्स जो हैं इसमें ब्लड में प्रेजेंट रहते हैं। सोडियम, पोटेशियम के क्लोराइड्स हैं, फास्फेट्स हैं, सल्फेट्स हैं। तो जहाँ, अ, ज़रूरत पड़ती है इन मिनरल्स की तो वहाँ इसी के ज़रिए वहाँ तक ये पहुँचाए जाते हैं। तो अभी हमने ये ओवरऑल बात की ब्लड फंक्शन की, अब हम बात करते हैं ब्लड क्लॉटिंग की। तो चलिए अब हम ब्लड के एक और रिलेटेड फंक्शन, उसके कार्य की बात करते हैं, ब्लड क्लॉटिंग की बात करते हैं। ब्लड क्लॉटिंग क्या है, ये प्रोसेस किस तरीके से होती है, प्रक्रिया किस तरीके से होती है, इसको हम देखेंगे। आप सभी जानते हैं कि कभी-कभी यदि हमें कि-, अ, चाकू लग जाता है, कभी चोट लग जाती है, कभी गिर गए, तो क्या होता है वहाँ से जो है उस स्थान से रक्त बहने लग जाता है। और कितनी देर बहता है, आपने भी इसको अनुभव किया होगा, थोड़ी देर ही बहता है, उसके बाद वहाँ एक सूख पपड़ी सी जम जाती है और जैसे ही पपड़ी जम जाती है वो रक्त का बाहर निकलना बंद हो जाता है। तो इसी को ही जो है वो ब्लड क्लॉटिंग कहते हैं। ये क्लॉट जो है थक्का बन गया, इसको इमरजेंसी प्लग भी कहते हैं। तो ये प्रक्रिया किस तरीके से होगी, अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग मत दिए हैं, लेकिन हेनरी हॉवेल का जो मत है वो सबसे ज़्यादा मान्य है। असल में इस प्रक्रिया में मुख्यतः क्या होता है, जो सॉल्युबल फाइब्रिनोजन प्रोटीन है वो इनसॉल्युबल प्रोटीन में बदल जाता है। और ये प्रक्रिया किस तरीके से होगी, स्टेप बाय स्टेप हम इसको देखेंगे। तो यदि हम फर्स्ट स्टेप की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले जो है, अ, थ्रोम्बोप्लास्टिन का बाहर निकलना। बाहर निकलना का मतलब है जैसे चोट लगी है तो ब्लड, अ, स्ट्रीम जो है ब्लड वेसल्स में बह रहे हैं, ब्लड में क्या है थ्रोम्बोप्लास्टिन है, तो ये जैसे ही बाहर आता है और, अ, इसके, अ, ये इसका जो है इम्पोर्टेंस है ब्लड क्लॉटिंग में। तो जैसे ये बाहर आएगा कैल्शियम के साथ ये क्रिया करता है, कैल्शियम के साथ क्रिया करने पर, अ, ये जो है थ्रोम्बोप्लास्टिन में बदल जाता है। तो पहले थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है प्रोथ्रोम्बोप्लास्टिन के फॉर्म में रहता है, इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, और ये कैल्शियम के साथ क्रिया करके, कैल्शियम कहाँ होगा, ब्लड में होगा, तो उसके साथ क्रिया करके ये किस में बदल जाएगा, ये थ्रोम्बोप्लास्टिन में बदल जाएगा। अब थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है वो कैल्शियम आयन के साथ और ट्रिप्टेस एंजाइम के साथ मिलकर एंटीप्रोथ्रोम्बिन, अ, एक, अ, सब, अ, सब्सटेंस होता है, उसको क्या करता है, सबसे पहले इनएक्टिव करता है। अब एक और बात यहाँ पर होती है, निष्क्रिय प्रोथ्रोम्बिन रहता है। प्रोथ्रोम्बिन किस फॉर्म में है, निष्क्रिय है।
यानी ब्लड स्ट्रीम में प्रोथ्रोम्बिन जो है निष्क्रिय अवस्था में रहेगा। लेकिन जैसे ही चोट लग रही है, कट रहा है कोई जगह पर, कोई क्षतिग्रस्त हो रहा है हिस्सा, तो वहाँ पर निष्क्रिय प्रोथ्रोम्बिन जो है वो एक्टिव फॉर्म में आ जाएगा, यानी थ्रोम्बिन में ये बदल जाएगा। तो ये फर्स्ट स्टेप की बात हुई। अब सेकंड स्टेप की बात करते हैं। तो सेकंड स्टेप में क्या होगा, हमने जैसे पहले बात की थ्रोम्बिन जो पहले इनएक्टिव फॉर्म में था वो एक्टिव हो गया। तो थ्रोम्बिन जो है ये सॉल्युबल फाइब्रिनोजन, ये भी हमने बात की थी, प्रोटीन जो है सॉल्युबल ये पाया जाता है। तो इस फाइब्रिनोजन के साथ रिएक्शन करके ये फाइब्रिन में बदल जाता है। फाइब्रिन जो है एक तरह का प्रोटीन है। पहले तो ये घुलनशील रहता है, लेकिन जो है फाइब्रिन स्टेबलाइजिंग फैक्टर पाए जाते हैं, जिसके कारण ये एक अघुलनशील पदार्थ में बदल जाता है। अब जैसे ये फाइब्रिन बना तो इसके अत्यंत महीन जो तंतु हैं वो क्या करते हैं, ब्लड प्लाज्मा से निकलकर उस चोटग्रस्त स्थान पर आ जाते हैं। ये हो गया सेकेंड स्टेप। अब हम थर्ड स्टेप की बात करते हैं। तो फाइब्रिन जो महीन तंतु इसमें निकलते हैं, तो ये तंतु क्या करते हैं, उस जगह पर क्या बना देते हैं, जालिका बना लेते हैं, गुच्छा बना लेते हैं, और जिस गुच्छे में आरबीसी जो चल रही थी उस स्ट्रीम में वो आकर फंस जाती हैं। अब जैसे ये फंस जाती हैं तो वहाँ पर एक जेली के समान पदार्थ बना देती हैं और इसी को ही जो है वो क्लॉट कहते हैं। अब ये जो क्लॉट बन जाता है तो धीरे-धीरे ये और संकुचित होता है और ये छोटा हो जाता है और इसी को ही इमरजेंसी प्लग कहते हैं या ब्लड क्लॉटिंग कहते हैं। तो ये प्रोसेस को हमने देखा। अब ब्लड क्लॉटिंग में इम्पोर्टेंस होता है कि विटामिन के, विटामिन के जो है ब्लड क्लॉटिंग का अच्छा फैक्टर है, यानी उसी की प्रेजेंस में ये प्रोसेस जो है बहुत अच्छे से होती है। तो ऐसा देखा गया है कि जिसमें ये विटामिन के यदि कम है तो क्या होगा कि उनमें ये प्रोसेस तो होगी, लेकिन क्या होगी, उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। अब टाइम लगेगा तो अब आप ये मान के चलिए कि ब्लड ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है तो क्या होगा, एक्सेस ऑफ जो ब्लीडिंग है वो हो जाएगी, बाहर लॉस हो जाएगा ब्लड का। तो इसलिए जो है ये भी हमारे भोजन में जो है विटामिन के का होना जो है वो भी ज़रूरी होता है। अब इसके सोर्स क्या हैं इसकी भी हम कुछ बात कर लेते हैं। जैसे लीफी वेजिटेबल्स हैं, भिंडी है, कॉलीफ्लावर है, कैबेज है, आवाकाडो है, ये सब में ये विटामिन के अच्छे से पाया जाता है। तो ये भी हमारे भोजन में शामिल हो। आप जैसे जान रहे हो कि ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जो ये इमरजेंसी में यदि कुछ हो गया तो ये ब्लड क्लॉट होना ज़रूरी है। अब हम इसको एक फ्लो चार्ट के ज़रिए समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले आप जैसे देख रहे हो चोट लगी, यानी रुधिर वाहिकाएं जो हैं वो क्षतिग्रस्त हो गई। उसके बाद रक्त का बाहर निकलना स्टार्ट हो जाता है।
इसके बाद थ्रोम्बोसाइट्स जो ब्लड में ही था, ये वायु के संपर्क में जैसे ही आता है, ये टूटता है और विशिष्ट रसायनों का निकलना स्टार्ट हो जाता है। फिर हम देखें तो प्रोथ्रोम्बोप्लास्टिन पहले बनता है, इसके बाद प्रोथ्रोम्बोप्लास्टिन जो है कैल्शियम के साथ क्रिया करके क्या बनाएगा, थ्रोम्बोप्लास्टिन बनाएगा। यह इसकी बात हमने पहले ही की थी। अब थ्रोम्बोप्लास्टिन का जब निर्माण हो गया तो ये थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या कर रहा है, कैल्शियम आयन के साथ और ट्रिप्टेज एंजाइम के साथ मिलकर क्या कर रहा है, प्रोथ्रोम्बिन को क्या कर रहा है, इनएक्टिव कर रहा है। इसके बाद एंटी प्रोथ्रोम्बिन निष्क्रिय हो गया। एंटी प्रोथ्रोम्बिन क्या है इसकी भी हम अभी बात करने वाले हैं, इसको भी ध्यान दीजिएगा। तो आ, फिर निष्क्रिय प्रोथ्रोम्बिन जो है वो सक्रिय थ्रोम्बिन में बदल जाता है। थ्रोम्बिन जो है फाइब्रिनोजन से क्रिया करता है और फाइब्रिन महीन तंतु बनाता है। फाइब्रिन के ये महीन तंतु जो है वो जालिका का निर्माण करते हैं और उसमें जो है आरबीसी फंस जाती हैं और फिर ब्लड क्लॉटिंग होती है। तो इस तरीके से आपने ये देखा कि किस तरीके से ब्लड क्लॉटिंग की ये प्रोसेस जो है वो किस तरीके से होती है, और ये इम्पॉर्टेंट है, ये इस तरीके के क्वेश्चंस आते भी हैं, तो इसको भी आप अच्छे से समझ लीजिएगा। हम बात कर रहे थे कि एंटी प्रोथ्रोम्बिन जो अभी हमने क्लॉटिंग की बात की, तो जैसे चोटग्रस्त स्थान है या कुछ चीज़ लग गई है, चाकू से हाथ कट गया है तो ब्लड ब्लीडिंग हो रही है, तो तब वहाँ ब्लड क्लॉट हो रहा है, लेकिन अंदर में तो आ, क्या ब्लड क्लॉट नहीं होता? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ब्लड में जो है एक हेपेरिन एंटीकोगुलेंट पाया जाता है, ये एक तरीके का पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। तो ये क्या करता है कि ये ब्लड को जमने नहीं देता है। किसी भी हालत में ब्लड यदि क्लॉट अंदर हो गया तो बहुत मुश्किल आने वाली है। क्या होगा, ब्लड क्लॉट हो गया तो वहाँ पे जम गया तो ब्लड वेसल्स जो हैं उनका मार्ग रुक जाएगा, उनका फ्लो प्रभावित होगा, वो प्रॉपर तरीके से फ्लो नहीं होंगे, तो इसलिए अंदर में ब्लड क्लॉट नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए ये हेपेरिन पाया जाता है, इसलिए अंदर में क्लॉटिंग नहीं होती है। अब हम एक और जो ब्लड का जो वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू की हम जो बात कर रहे थे, वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू का एक प्रकार हमने ब्लड की बात की थी और दूसरा प्रकार जो है वो लिम्फ है। लिम्फ क्या है उसकी भी हम बात कर लेते हैं। तो अब हम दूसरे प्रकार लिम्फ की बात करते हैं। आप सभी जानते हैं कि कोशिकाओं और ऊतकों में जो बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस होता है जिसे अंतर कोशिकीय अवकाश कहते हैं। जैसे कि हम जानते हैं हृदय के दबाव के कारण ही ब्लड जो है वो ब्लड वेसल्स में फ्लो करता है। एक तो दबाव रहता है, दूसरी बात ये ब्लड वेसल जब ऊतकों में या कोशिकाओं तक पहुंचती हैं तो पतली पतली नलिकाओं में बढ़ जाती है, जिसको कैपिलरीज कहते हैं। ये कैपिलरीज जैसे आप देख रहे हो बहुत ही पतली महीन रहती है, इसकी एक ही वॉल रहती है। तो इसकी दीवार पतली होने के कारण दूसरा झटके के साथ ब्लड बह रहा है, तो जो रक्त का जो प्लाज्मा है वो रिस रिस कर यानी ब्लड वेसल से निकल कर वो कहाँ पहुँच जाता है, कोशिकाओं और ऊतकों के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेसेस है वहाँ पहुँच जाता है। तो यही जो पदार्थ है, ये जो तरल पदार्थ है, इसी को ही लसिका कहते हैं, लिम्फ कहते हैं। चूँकि ये लिम्फ जो है वो रक्त का ही हिस्सा है, तो इसलिए इसमें भी क्या होगा, ऑक्सीजन होगा, वेस्टेज प्रोडक्ट होंगे, उपयोगी पदार्थ भी होंगे जैसे हार्मोन्स वगैरह, एंजाइम्स वगैरह होंगे। लेकिन इसमें जो है डब्ल्यूबीसी भी होता है, आरबीसी इसमें नहीं होता है। चूँकि आरबीसी नहीं होता है इसलिए इसका कलर कैसा होता है, ये रंगहीन होता है, कलरलेस होता है। अब चूँकि ये ब्लड का ही पार्ट है तो इसलिए ये जो है लिम्फेटिक सेल्स के द्वारा, लिम्फेटिक डक्ट्स के द्वारा ये कहाँ पहुँच जाता है, वापस हार्ट के पास पहुँच जाता है, उस फ्लो स्ट्रीम में यानी ब्लड के स्ट्रीम में ये पहुँच जाता है। तो ये लिम्फ है। अब इसके हम कार्य की बात करते हैं तो कार्य क्या करेगा, क्योंकि ये जो है इसमें सेल्स तथा ब्लड वेसल्स के बीच जो पदार्थों का आदान प्रदान है वो निर्धारित करता है। जैसे कुछ पदार्थ रिस कर हमने बात की कि कोशिकाओं और ऊतकों के बीच अंतर कोशिका अवकाश में पहुंच गए थे। अब इसका क्या है कि ब्लड स्ट्रीम में पहुंचना जरूरी है, तो इसलिए ये लिम्फ के जरिए क्या हो जाता है, वहाँ ये पहुंच जाता है। दूसरी बात, इसमें डब्ल्यूबीसी है तो ये भक्षण का काम करेंगे यानी स्वस्थ रखने का ही काम करते हैं। तीसरी बात, इसमें जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में लिम्फेटिक डक्ट्स होती हैं, ये फैट का एब्जॉर्प्शन जो है वो इसके ज़रिए ही होता है। और फिर लिम्फोसाइट्स का निर्माण जो है बी सेल्स टी सेल्स का निर्माण भी इसी से ही होता है। और इसमें लिम्फ नोड्स होते हैं, लिम्फ नोड्स जो है बहुत महत्वपूर्ण है, ये छन्ने का काम करते हैं। तो जैसे ही बॉडी में रोगाणु है, बैक्टीरिया है, वायरस है, वो एंटर कर रहे हैं तो ये क्या करते हैं, लिम्फ नोड्स में ही उसमें रह जाते हैं और जो बाकी उपयोगी पदार्थ है वो रक्त के पास पहुंच जाता है। तो इस तरीके से ये लिम्फ का कार्य हमने देखा और हमने ब्लड के भी कार्य को देखा, उसके प्रकारों को देखा, उसके विभिन्न कोशिकाएं क्या थी, उसका, उसके कार्य क्या थे, ओवरऑल ब्लड की बात की, लिम्फ की बात की। तो ये बहुत महत्वपूर्ण कनेक्टिव टिश्यू है, इसको आप बहुत अच्छे से देखिएगा। अब यहाँ एक बात और करते हैं, हम यहाँ बात कर रहे हैं कनेक्शन की, क्यों ये कनेक्टिव टिश्यू है? ये भी एक क्वेश्चन आता है कि why blood is called connective tissue.
रक्त संयोजी ऊतक क्यों है? संयोजन कर रहा है। हमने जैसे पहले बात की थी, संयोजी ऊतक की संयोजन करने का काम करता है। तो संयोजन का यहाँ क्या मतलब हुआ? अभी जब हमने इसके फंक्शन की बात कर रहे थे तब हमने देखा था ये ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, संवहन का काम करता है, रेगुलेशन का काम करता है, बहुत सारे पदार्थों को संवहन, संवहित करता है। तो दो अंगों को ये आपस में जोड़ रहा है। जैसे एंडोक्राइन ग्लैंड से हार्मोन्स निकला तो टारगेट जगह पर, टारगेट सेल्स पर पहुंचना है, तो कैसे पहुंचेगा? वो ब्लड के जरिए। तो ब्लड क्या कर रहा है? उन अंगों को और एंडोक्राइन ग्लैंड को आपस में जोड़ रहा है। एंडोक्राइन ग्लैंड किस में आती है? एंडोक्राइन सिस्टम हमने पढ़ा है। ऐसे ही रेस्पिरेटरी सिस्टम हम बात करते हैं कि जो हम गैसेस एंटर कर रहे हैं जिसमें ऑक्सीजन है, तो वो गैसेस जो एल्वियोलाई तक तो पहुंच गई, लेकिन उसका कहाँ पहुंचना ज़रूरी है? कोशिकाओं तक पहुंचना ज़रूरी है। तो वो कोशिकाओं तक पहुंच कैसे रहा है? इस ब्लड के जरिए पहुंच रहा है। तो यहाँ भी ये कनेक्शन का काम कर रहा है। ऐसे ही डाइजेस्टिव सिस्टम में हमने बात की थी कि भोजन का पाचन हो रहा है, तो भोजन का पाचन तो हो गया, लेकिन उसको कहाँ पहुँचना है? पूरी कोशिकाओं तक पहुँचना है। तो यहाँ भी ये क्या कर रहा है? कनेक्शन का काम कर रहा है। तो इस तरीके से ओवरऑल आप दो तीन एग्जाम्पल के थ्रू बता सकते हैं कि रक्त जो है एक तरल ऊतक है और ये संयोजी ऊतक है, कनेक्शन का काम कर रहा है, इसलिए इसको कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं।